नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है। दोस्तों, भारत के लिए एक बहुत ही बुरी खबर आ रही है यूरोप से। दरअसल यूरोपियन यूनियन भारतीय कम, एक कंपनी को टारगेट कर रहा है और उस पर Sanction लगाने जा रहा है। Sanction लगा देने से भारत की भी छवि खराब होगी, कहीं ना कहीं भारतीय उस कंपनी की भी छवि खराब हो जाएगी और फिर वो आगे कहीं बिजनेस भी नहीं कर पाएगा। दरअसल खबर क्या है, आइए पूरा विस्तार से समझते हैं। दोस्तों, दरअसल बात यह है कि भारत और रूस के रिश्ते बहुत ही अच्छे हैं। रूस के ऊपर सभी देशों ने Sanction लगा रखा है। सभी देशों में यूएसए है और यूरोपियन यूनियन है। यूरोपियन यूनियन का मतलब कि यूरोप के सात सत्ताईस देश हैं, आते हैं उस ग्रुप में, इसीलिए उन सब के ग्रुप को ही हम यूरोपियन यूनियन बोलते हैं। ये बहुत ही शक्तिशाली देश हैं, बहुत ही पैसे वाले देश हैं। तो इस सारे मिलकर रूस के ऊपर इन्होंने Sanction लगाया है, तो अब रूस के साथ कोई भी देश बिजनेस नहीं कर सकता है। अगर वो उनके साथ बिजनेस करेगा तो उस पर भी Sanction लगेंगे। तो भारतीय एक कंपनी है, उसने रूस के साथ अपना बिजनेस किया और वो उनसे बिजनेस करने के बाद अपन उनसे जो सामान खरीदती है वो कंपनी और आगे यूरोप के ही देश को बेच देती है। तो ये एक चेन यूरोपियन यूनियन को पता लगी, इसमें उन्होंने देखा इसको कि इसमें भारत की एक कंपनी इन्वॉल्व है, तो उस कंपनी का उन्होंने नाम तो नहीं उजागर किया है, लेकिन उस कंपनी के ऊपर Sanction लगाने की वो तैयारी कर रहे हैं। उन्होंने देखा कि ये कंपनी रूस से खरीद कर फिर हम लोगों को बेच देती है सामान। तो सिर्फ ये भारत को ही टारगेट नहीं किया गया, टोटल चार कंपनियाँ जिनको टारगेट किया गया, जिसमें एक भारत की कंपनी है और तीन कंपनियाँ चाइना की हैं। लेकिन भारत सरकार भी एक्टिव हो गई है। ये जब ये रिपोर्ट आने लगी है तो भारत सरकार ने उसको स्टडी करना स्टार्ट कर दिया और उसके लिए अपना जो उनको आंसर करना है उस पर, वो उन्होंने उस पर स्टडी करना स्टार्ट कर दिया और प्रॉपरली वो अप्रोप्रिएट आंसर दे देंगे कि इससे कैसे बचा जाए। भारत निश्चित रूप से चाहेगा कि यूरोपियन यूनियन से कुछ भी ऐसा ना हो जिससे कि भारत की किसी कंपनी पे भी फ़र्क पड़े, क्योंकि कहीं ना कहीं भारत की जो भी अर्थव्यवस्था है वो अच्छी चल रही है, हमारी ग्रोथ प्रॉस्पेक्ट्स बहुत अच्छे हैं और उस पर कहीं से भी कोई डेंट नहीं लगना चाहिए। अगर एक बार हमारी कंपनी पे Sanction लगने स्टार्ट हो गए तो निश्चित तौर से ये भारत के लिए बहुत ही बुरी खबर होगी और एक हमारी ग्रोथ में बहुत ही निगेटिव इम्पैक्ट करेगा। सो हम यही चाहेंगे कि किसी भी तरीके से भारतीय कंपनी पे Sanction नहीं लगने चाहिए। अगर हमको रूस से बचना है बिजनेस करने से तो ठीक है, थोड़ा सा नुकसान होगा, लेकिन उससे हमें बचना भी चाहिए। और क्योंकि हम रूस से ही खरीद रहे हैं, फिर उसको थोड़ा सा मॉडिफाई करके यूरोप को हम भेज देते हैं, जबकि यूरोप ने रूस के ऊपर Sanction लगा रखा है। तो ये कहीं ना कहीं उनको लगता है कि ये हमारे साथ गलत कर रहे हैं, यूरोप को ऐसा ही लगता है, इसलिए वो Sanction लगाने जा रहे हैं। लेकिन भारत सरकार विश्वास है कि उनसे बातचीत करके इसका कोई ना कोई सोल्यूशन ज़रूर निकाल लेगी। दोस्तों अगर इससे जुड़ी हुई कोई और भी खबर आती है तो मैं आपको अपडेटेड वीडियो लेकर आ जाऊंगा। धन्यवाद।
दोस्तों, आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें।